नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है second of December 2022 and prelims focused current affairs में मैं शुभोदीप आप सबके साथ आज के Current Affairs टॉपिक्स डिस्कस करने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले let me remind you again that downloading link जो रहने वाला है pdf का, वो नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में लगा दिया जाएगा। आप वहां पर जाकर इसको डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ देख लेते हैं रिगार्डिंग मणिपुर शांघाई फेस्टिवल। प्रधानमंत्री जी ने एड्रेस किया था मणिपुर शांघाई फेस्टिवल को वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा, इसीलिए पीआईबी में यह न्यूज़ भी आया था। सो, इस साल का थीम क्या था शांघाई फेस्टिवल का? Festival of oneness. By the way, ये फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है? मणिपुर, रिमेंबर, ठीक है, क्लियरली लिखा हुआ है। और शांघाई क्यों बोला गया है? क्योंकि देखो वहाँ पे शांघाई नाम का एक डियर आपको मिलता है। ये probably you should be knowing about these all things ना। शांघाई जो है ना, वहाँ का स्टेट एनिमल भी है ये शांघाई डियर, है ना। इनफैक्ट उनके जो लोकल कम्युनिटीज़ हैं, उनके फेथ, उनके बिलीफ में भी ये शांघाई जो डियर है, this holds a very important place. इसीलिए शांघाई फेस्टिवल मनाया जाता है वहाँ पे। मेनली शांघाई फेस्टिवल जो सेलिब्रेट किया जाता है वो एड्रेस करता है वहाँ के बायोडाइवर्सिटी को। नाउ जैसे कि मैं बोल रहा हूँ, यह फेस्टिवल है, त्यौहार है, तो ये क्या क्या शोकेस करता है भाई? ओवरऑल मणिपुर का आर्ट, आर्किटेक्चर, मणिपुर का हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट, फाइन आर्ट्स, वहाँ के इंडिजिनस एक्सपोर्ट्स को फोकस किया जाता है यहाँ पे। वहाँ के cuisine, music, sports, natural environment, सब चीज़ को फोकस करके बेसिकली ये पूरा त्यौहार सेलिब्रेट किया जाता है। ब्राउन एंटीलर डियर, जिसको हम लोग शांघाई भी कहते हैं, so these are also known as dancing deer. Now dancing deer क्यों बोला जाता है आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, राइट? और केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में जो है ना, वहाँ पे फुमदीज हैं। फुमदीज क्या होता है? ये घास होता है जो कि लेक के ऊपर फ्लोट करते रहते हैं, ठीक है। अब सोचो शांघाई, शांघाई इसके ऊपर, इस घास के ऊपर चलेगा तो वो घास तो फ्लोट कर रहा है, टेक्निकली शांघाई भी तो फ्लोट ही करेगा ना। बट क्या होता है ना, घास तो यार हल्का होता है ना, तो शांघाई भी अपने जैसे नॉर्मल अगर ज़मीन में चलेगा तो ऑफकोर्स उसका बॉडी का मूवमेंट ज़्यादा नहीं होगा, बट जब इस घास के ऊपर चलता है ना तो वो घास भी फ्लोट करता है, तो शांघाई भी हिलता है इधर उधर, तो automatically it feels as if Sangai is dancing. That's why we call them dancing deer, ठीक है। ओके, स्टेटस अगर देख लीजिएगा तो स्टेट एनिमल ऑफ मणिपुर है ये अनडाउटेडली।
Wild life protection act 1972 के शेड्यूल 1 में ये लाई करता है। IUCN red data list में यह इंडेंजर्ड स्पीशीज है। शांघाई डियर फेस करता है threat from degradation of water quality in the reservoir and steadily degenerating habitat of phumdis as a result of continuous inundation and flooding caused due to artificial reservoir. है ना? So these are few of the reasons behind the decrease in the you know proportion of Sangai deers. Anyways, आगे बढ़ते हैं। Wild life trust of India. दोस्तों मुन्नार फॉरेस्ट डिवीजन, जी हाँ, मुन्नार फॉरेस्ट डिवीजन को इस बार का wild life trust of India award से नवाजा गया है। क्यों? What is the reason behind it? Because they, the team of wildlife, uh, sorry, Munnar Forest Division have done better to work in the area of man-animal conflict mitigation. So, Wildlife Trust of India एक इंडियन नेचर कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है जिसको फॉर्म किया गया था 1998 में इन रिस्पॉन्स टू बहुत सारे क्राइसिस जो क्या कन्फ्रंट कर रहे थे इंडिया के वाइल्ड लाइफ और वाइल्ड हैबिटेट्स को। Wild life trust of India एक रजिस्टर्ड चैरिटी भी है, रजिस्टर्ड चैरिटी इंडिया में under section 12A of income tax act of 1961। Next, next news है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में। क्यू न्यूज़ में था, माफ करना यहाँ पे ये मिस आउट हो गया, क्यू न्यूज़ में था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है दैट एक ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हमें प्लान बनाना पड़ेगा जिससे इसको प्रोटेक्ट किया जा सके। दोस्तों आपको पता होना चाहिए प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट एलिफेंट वो किस लिए थे पता है? टाइगर के पॉपुलेशन को कंजर्व करने के लिए, एलिफेंट के पॉपुलेशन को कंजर्व करने के लिए। वैसे ही अगर एक project G I B that is project great Indian bustard चलाया जाए, सुप्रीम कोर्ट ने बोला, तो ये भी हेल्प करेगा जिससे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स के जो पॉपुलेशन जो डिक्रीज कर रहे हैं वह उसको हम अरेस्ट कर सके। नाउ ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की अगर डिस्ट्रीब्यूशन देख ले, इंडियन सब कॉन्टिनेंट, मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात कर रहा हूँ, not only India, Pakistan India मिलाकर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। सो पाकिस्तान देख लो, इंडिया देख लो, यहाँ के जो ड्राई ग्रासलैंड्स और स्क्रब लैंड्स है ना, वहाँ पे हमें ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स देखते हैं। इनफैक्ट इंडिया में इनकी majority of the population confined है राजस्थान और गुजरात में, बट कुछ कुछ स्मॉल पॉपुलेशन हमें महाराष्ट्र, कर्नाटक एंड आंध्र प्रदेश के भी रीजन में दिख जाते हैं। सवाल होता है क्या क्या मेजर थ्रेट है भाई ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को? तो वो है उनकी पोचिंग एक्टिविटीज़, उनको मार दिया जाता है लोकल्स के द्वारा। बहुत समय high tension electric cable wire से उनकी बॉडी टच होती थी तो इलेक्ट्रीफाइंग हो जाती है और मर जाती है। फास्ट मूविंग व्हीकल्स जो है उनको सीधा उड़ा देते हैं, है ना, एकदम अपने भाई के तरह।
भाई मतलब समझ रहे हो ना, सलमान भाई। <laughs> Next is free ranging dogs in villages, जो क्या बहुत समय इसको हानि पहुंचाता है, तो उनके लिए भी इनकी पॉपुलेशन जो है धीरे धीरे घट रही है। सवाल होता है इनका कंजर्वेशन स्टेटस क्या है भाई? IUCN red data list में अगर देख लीजिएगा तो they are conserved as critically endangered. वैसे ही Indian wild life protection act देख लीजिएगा, उसका शेड्यूल वन, साइट्स का शेड्यूल अपेंडिक्स वन में, कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटिंग स्पीसीज का अपेंडिक्स वन में, तो सबके जो लिस्ट में है higher state of conservation status इनको प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Revival of old zombie virus. कुछ फ्रेंच साइंटिस्ट ने वार्न किया है दैट देखो भाई 48,500 ईयर ओल्ड ज़ॉम्बी वायरस फिर से रिवाइव हुआ है। नाउ सवाल होता है ज़ॉम्बी वायरस होता क्या है? देखो ज़ॉम्बी वायरस उन वायरसेस के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है ना जो अराउंड बहुत पहले हो, होते थे वो वायरस, है ना। अभी बहुत दिनों से जो है those virus were inside the permafrost. Now हमें पता है क्लाइमेट चेंज के कारण परमाफ्रॉस्ट पिघल रही है, मतलब there is thawing of permafrost that is being seen globally, right? क्यों? क्योंकि ग्लोबल टेम्परेचर राइज कर रहा है। तो जब परमाफ्रॉस्ट पिघल रहा है तो ये वायरस तो फिर से पनपेंगे ना। तो इसीलिए बोला जा रहा है दैट ये ज़ॉम्बी वायरस अगर निकलने स्टार्ट हो जाए तो it has a huge potential that ये इन्फेक्ट कर सकता है हमारे ह्यूमन हेल्थ को भी। ठीक है, सो ओल्ड ज़ॉम्बी वायरस जो है ये एक पेंडोरा येडोमा इसका नाम है, और इसका नाम दिया गया था again behind a mythological character जिसको कहते हैं Pandora. Pandora virus was discovered in lake कौन सा? रशिया का यूकेची अलास लेक में। ठीक है, जो क्या <coughs> ये एक ऐसा वायरस है जो 48,500 ईयर ओल्ड है वायरस है। ठीक है, so again this is a cause of huge concern. Next, rooibos tea के बारे में न्यूज़ था। ये एक ऐसा टी है जो क्या साउथ अफ्रीका, देखिए साउथ अफ्रीका का जो ये रीजन देख रहे हैं ये पहाड़ियों वाला रीजन है जिसको हम लोग कहते हैं सेडारबर्ग माउंटेन्स। ठीक है, अब ये जो रो, रोइबॉस टी है ना ये इस साउथ अफ्रीका के इस सेडारबर्ग रेंज में काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। इनफैक्ट ये साउथ अफ्रीका में ही इंडेमिक है। ये नेचुरल हर्ब है जिसको प्रोसेस किया जाता है और बनाया जाता है सूदिंग ड्रिंक, जो क्या स्वीट इन टेस्ट होता है, नेचुरली कैफीन फ्री होता है, एडिक्टिव फ्री होता है, प्रिजर्वेटिव फ्री होता है, कलरेंट फ्री होता है और ये काफ़ी ज़्यादा डिमांड में भी है दुनिया भर में। इनफैक्ट वहाँ के सैन और खोई communities were the first to learn about the health benefit of this tea quality which is called rooibos tea. ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। युद्ध अभ्यास पता तो है ही आपको, इंडिया और यूएसए के आर्मी के बीच में युद्ध अभ्यास कैरी आउट किया जाता है। बट इंडिया और यूएसए के आर्मी जो है ना, वज्र प्रहार नाम की भी एक मिलिट्री ड्रिल कैरी आउट करती है। वैसे ही यूएसए और इंडिया की नेवी मालाबार एक्सरसाइज करती है। तो सवाल होता है युद्ध अभ्यास, वज्र प्रहार या मालाबार एक्सरसाइज जो भी किया जाता है ना दो देशों के मिलिट्री के बीच में, मेन एम यही रहता है दैट मिलिट्री के बीच में जो इंटरऑपरेबिलिटी है उसको कैसे इन्हांस किया जा सके, कैसे दोनों आर्मीज़ के बीच में जो एक्सपर्टाइज है उसको शेयर किया जा सके। ठीक है, तो यही सब है युद्ध अभ्यास में। आ जाते हैं mcqs में। कल एक एमसीक्यू आपको दिया गया था regarding Great Barrier Reef, that Great Barrier Reef दुनिया के किस कंट्री के सामने लोकेटेड है? Yes, the answer was Australia. आज का क्वेश्चन है, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने फ्लोट किया idea of project GIB, that is project Great Indian Bustard. क्यों भाई? क्योंकि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को कंजर्व जैसे किया जाए। नाउ आपका क्वेश्चन ये है that IUCN red data list में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का आ, जो कंजर्वेशन स्टेटस है वो क्या है? Least concern, critical endangered, endangered या फिर वल्नरेबल। नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल अपना आंसर लिखिएगा। Will wait for your answer to come up. This was all about the discussion for today's class guys. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care.